वेलकम बेक गुर्दाती चैस जोन आज हम देखने वाले हैं विशब एटू एरेशन स्केंडिन डिफेंस में इन पॉर्टुगीज गैमबिट ये वर्ड याद दखना पॉर्टुगीज गैमबिट अभी तक हमारा वही चैप्टर चल रहा है पॉर्टुगीज गैमबिट तो E4, D5 स्टार्ट करते हैं E D5 Knight F6, D4, Bishop G4, Bishop E2 यहाँ पे changing है F3 के बजाए Bishop E2 तो Bishop E2 में आपको Bishop takes Bishop मानना है दो option है White के पास Knight E2 और Queen E2 Knight E2 में Queen D5 अलाकि Queen E2 में भी वही move है Queen D5 After Queen D5, White Castle करेगा यहाँ पे आपको खिलना है Knight C6 यह 6 move complete हो गए और इसके बाद normal है जैसे कि C3 Long Castle फिर E5 भी कर सकते हैं Next में तो यह एकदम simple variation है Queen E2 अब देखते है क्लासिकल वेरियेशन दोस्तों पोर्टूगेश जो पोर्टूगेश गैंबिट का लास्ट चैप्टर है आज हमारी पोर्टूगेश गैंबिट हम खतम करने वाला है नेक्स्ट चैप्टर के बारे में लास्ट में बताता हूँ E4, D5 E D5, N F6 D4, B sub G4 और N F3 यह है क्लासिकल वेरियेशन अप्टर N F3, simple Queen D5 अब में B sub E2 जहां पर Y कोशारे मूज कर सकता है B वेरियेशन में C4 मतलब की Queen पर Attack C4 में आपको खेलना है B sub takes F3 दोस्तों सबसर्ब बेस्ट मूँ यह है वाइट के लिए B sub E2 ज़रूरी है B sub E2 ज़रूरी है Early C4 करते हैं आप B sub से Knight को Capture कर सकते हैं पॉन स्ट्रक्टर आप वाइट का खराम हो जाएगा B sub F3, G takes F3 और फिर Queen H5 Queen H5 अगर यहाँ पर Queen B3 किया तो NBD7 B sub G2 और यहाँ Long Castle Mostly आप लोगों ने देखा कि Scandinavian Defense में ज्यादा तर Long Castle किया गया है अब देखते हैं नेस्ट जो वीडियो है नेस्ट वीडियो के बारे में आपको बताना चाहूंगा मेरा सबसे फेवरिक चैप्टर है Icelandic Gambit Icelandic Gambit जैसे कि E4 D5 D5 Knight F6 यह बहुत ही Attacking Line है C4 C4 थोड़ी सी विक मूव है वाइट की यहाँ से आपको करना है Continuous Attack और कैसे करना है इसके बारे में हम देखेंगे Next वीडियो में कब तक के लिए सबसे पहले में Last वीडियो वाला जो question था Puzzle थी उसका answer आपको बताता हूँ यह थी position दोस्तो Last वीडियो वाले puzzle की यहाँ पे Black ने Queen as to Force Mate की thread दी है तो यहाँ सारे मूर्स फोर्स होंगे सबसे पहले Rook effect check अगर King G7 या H7 मूँ करता है तो simple आप Rook text pawn और Double attack से Queen प्लास होते हों तो Force मूँ है King takes Rook Then Knight F4 discover check by Queen अगर Queen Interpose होते है तो Rook checkmate है तो यहाँ पे Force variation King G8 क्योंकि King E8 में Queen E7 Mate है तो King G8 Force मूँ है यहाँ पे Queen sacrifice आएगा Queen F8 After King takes Queen Then Rook checkmate दोस्ता अगला question यह आपके सामने है Why to play Comment box में आपके answer लिखिए और मेरे next वीडियो में इस answer का मेरे answer से compare के जिए सही है या गलत आपको में अपने next वीडियो में बता दूँगा answer और जितने भी puzzles में लाता हूँ difficult होती है तो हर एक puzzle के लिए आपको 10 से 15 मिनीद सोतना होता है आराम से और जो भी बहुत ही strong player है बहुत ही expert advance है उनको जल्दी मिल जाते है तो नए वीडियो में हम देखेंगे Icelandic Gambit के बारे जाए Icelandic Gambit बहुत ही attacking line है क्या है Icelandic Gambit E4 D5 E takes D5 Knight F6 अब C4 जब भी कोई C4 ये line खेलता है तो मैं बहुत ही खुश हो जाता हूँ दोस्तो क्योंकि मुझे इसमें बहुत attack मिलता है बहुत खेलने का मज़ा आता है तो इसके बारे में कोई भी वीडियो मिश मत किजिए सारे वीडियो आप ज्यान से देखना जल्दी मिलेंगे जएए जएगुजा